मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों 22 फरवरी को आपका भी बोर्ड एग्जाम है, तो आज की वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, चाहे आप हाई स्कूल में हो या फिर इंटर में हो, क्योंकि निबंध लेखन दोनों कक्षाओं में पूछा जाता है और ये निबंध खासकर इस बार के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बहुत ज़्यादा चांस है बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने के, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं चंद्रयान-3 पर निबंध कैसे लिखेंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट निबंध है। देखो, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा और जितने पेज बताऊंगा इतना अगर आप बोर्ड एग्जाम में लिख देंगे ना तो एग्जामिनर आपको फुल अंक देने पर मजबूर हो जाएंगे, आपका एक भी अंक नहीं कटेगा। कैसे लिखेंगे चलो बताते हैं। देखो, सबसे पहले आपको हेडिंग डालना है रूपरेखा, जिसमें पहली हेडिंग आपकी कंपलसरी है वो है प्रस्तावना, और लास्ट हेडिंग आपकी कंपलसरी है वो है उपसंहार। बीच की हेडिंग्स आप अपने टॉपिक से रिलेटेड कुछ भी रख सकते हैं, जैसे चंद्रयान-3 मिशन की शुरुआत, फिर चंद्रयान-3 की सफलता, फिर मिशन में कुल खर्च, ठीक है, या फिर मिशन का कुल, मिशन का उद्देश्य भी आप इस हेडिंग को रख सकते हैं कि चंद्रयान-3 मिशन का उद्देश्य, और पांचवा उपसंहार। अब देखिए इन्हीं इन्हीं हेडिंग को हम बारी बारी से लिखेंगे और ध्यान देना, ये जो मैं यहाँ पे गुलाबी स्केच का ये गुलाबी पेन का यूज किया हूँ ना, आप लोग नहीं करेंगे, ये काले पेन का यूज करेंगे, ठीक है। काले पेन से आप इसे लिखेंगे या फिर स्केच का यूज कर लेना। देखो, प्रस्तावना हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, विज्ञान इतना ज़्यादा उन्नति कर चुका है कि वह पृथ्वी से जुड़े रहस्यों को जानने के बाद अब चंद्रमा, मंगल तथा अन्य ग्रहों पर रहस्यों को जानने के लिए पहुंच चुका है, ठीक है। कोई ऐसा क्षेत्र नहीं, कोई ऐसा कोना नहीं जहां पर विज्ञान की सफलता ना नजर आती हो। एकदम सिंपल तरीके से समझो, चंद्रयान 2 के बाद चंद्रयान-3 मिशन चंद्रयान चंद्रमा की सतह पर भारत के नाम को ऊंचा करने के लिए तथा रहस्यों को खोलने के लिए पहुंच चुका है। अब देखिए, अब आपको पहली हेडिंग इसमें डालना है चंद्रयान-3 मिशन की शुरुआत, दूसरी हेडिंग है, ठीक है। इसमें लिखेंगे चंद्रयान-3 मिशन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो द्वारा 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया गया। आपको लॉन्चिंग डेट याद रखना है 14 जुलाई 2023 को, ठीक है। यह चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड किया गया, जहां पर अभी तक कोई भी देश नहीं पहुंच पाया है। इस मिशन के प्रमुख उद्देश्य इस प्रकार हैं। अब पहली हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, पहला देखिए ये सब हेडिंग आप लोग बना लेंगे, पहला दूसरा नंबरिंग करके लिखेंगे। इसके कुछ उद्देश्य आपको इसी हेडिंग में लिख देना है, ठीक है। जैसे लिखेंगे कि चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पर पानी एवं बर्फ की मौजूदगी की जानकारी प्राप्त करना, उसके बाद चंद्रमा की सतह एवं उसकी संरचना की जानकारी प्राप्त करना, फिर आगे लिखेंगे चंद्रमा के वायुमंडल की जानकारी लेना, और चौथा में लिखेंगे चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल की जानकारी लेना इत्यादि, ठीक है।
इतना आपको इस हेडिंग में लिखना है। उसके बाद आपको डालना है चंद्रयान-3 की सफलता, यानी कहाँ तक ये सफल हुआ। तो इसमें लिखेंगे चंद्रयान-3 लॉन्च होने के करीब 40 दिन बाद चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लैंड हुआ। वह दक्षिणी ध्रुव की जानकारियों को इसरो में भेजेगा, जिससे वैज्ञानिक लोगों को चंद्रमा के बारे में अधिक जानकारियाँ मिलेंगी, जिससे विज्ञान को एक नई दिशा मिलेगी। भारत सरकार द्वारा इससे पहले भी दो बार चंद्रयान भेजा गया, परंतु उनमें किसी तकनीकी समस्या के कारण असफल हो गया। परंतु चंद्रयान-3 की सफलता ने यह साबित कर दिया कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है, आपको इतना लिखना है इस हेडिंग में। आप लोग देख सकते हो कितना ज़्यादा लिखा है। ये मैं दूसरा पेज लिख रहा हूँ, पहला पेज मेरा पूरा हो चुका है और ये दूसरा पेज है। ठीक है, देखना कितने पेज हम लिखते हैं। अब आपको हेडिंग डालना है मिशन में कुल खर्च। इसमें लिखेंगे चंद्रयान-3 का बजट सिर्फ 615 करोड़ रुपए है। चंद्रयान-3 का बजट दुनिया के मून मिशनों में से सबसे कम है। वैज्ञानिकों द्वारा बताया गया है कि शुरू से लेकर अब तक भारत चंद्रमा पर पहुंचने के लिए करीब 2000 करोड़ रुपए खर्च कर चुका है। अन्य देशों की तुलना में भारत काफ़ी कम लागत में चंद्रमा पर विजय प्राप्त कर चुका है। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लो, इतने का पहले ले लो, फिर उसके बाद इतने का स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, और ऊपर का स्क्रीनशॉट ले लो। और चलते हैं पहले पेज पर भी स्क्रीनशॉट ले लो। तो देखो पहला पेज है, यहाँ से यहाँ तक स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ से भी लास्ट हेडिंग बची है, मैं अभी लास्ट हेडिंग आपको लिखाऊंगा उपसंहार, ठीक है ना। यहाँ से यहाँ तक का स्क्रीनशॉट ले लो। अब चलते हैं अंतिम पेज पे। अब दोस्तों आपको लास्ट हेडिंग डालना है उपसंहार। इसमें लिखेंगे चंद्रयान-3 को सफलतापूर्वक लैंड करने के बाद वैज्ञानिकों ने यह सिद्ध कर दिया कि कोई भी काम नामुमकिन नहीं है। सफलता के लिए हमें निरंतर नियम पूर्वक प्रयास करना चाहिए। यह सफलता संपूर्ण भारतीयों के लिए गर्व का विषय है तथा इससे प्रत्येक भारतीय को अपने लक्ष्य के प्रति कार्यरत रहने की प्रेरणा मिलती है। इस तरीके से उपसंहार हमने लिख दिया, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो। और ऐसे निबंध अगर आप बोर्ड एग्जाम में 22 फरवरी को लिख करके आते हो ना, तो इंटर में आपको 9 अंक मिलने से कोई नहीं रोक सकता और हाई स्कूल में आपको 7 अंक मिलने से कोई नहीं रोक सकता। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करो, दोस्तों के पास शेयर करो। मिलेंगे आप सभी के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।